तो गाइज़ आज वीडियो का सवाल ये है, क्या GTX 1650 हमें 2022 में बाय करना है या नहीं करना है? अब गाइज़ इस सवाल का जवाब देने से पहले आपको तीन सवालों का जवाब मालूम करना पड़ेगा। पहला सवाल तो ये है कि GTX 1650 2022 में गेमिंग कैसी प्रोवाइड कर रहा है, कितने FPS हमें ये गेम्स में दे पा रहा है। दूसरा सवाल ये है कि भाई जिस प्राइस में GTX 1650 आ रहा है उस प्राइस में क्या दूसरे Alternative मार्केट में है, अगर है तो हम उसको लेंगे क्योंकि GTX 1650 उनसे कम परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करेगा। और तीसरा सवाल कि भाई इसकी एग्जैक्ट और सही प्राइस क्या है, कि इस प्राइस पे GTX 1650 लेना सबसे बेस्ट डील होगी। तो अगर आप ये तीन सवालों के जवाब आपको मालूम पड़ गए ना, तो आपको ये भी मालूम पड़ जाएगा कि GTX 1650 हमें 2022 में लेना है या नहीं लेना है। और मैं इस वीडियो में आपको इन तीन सवालों का जवाब ही देने वाला हूँ, तो याली वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। तो पहला सवाल था कि भाई हम GTX 1650 से कितनी गेमिंग ले सकते हैं यानी ये कैसे गेम्स में क्या परफॉर्म करेगा। सबसे पहले मॉडर्न गेम्स की बात करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर मैं आपको एक चार्ट दिखा रहा हूँ जिससे कि आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि भाई ये कितना परफॉर्म कर रहा है एंड क्या FPS आपको देखने को मिल रहा है। सबसे पहले एक बात बोलूँगा कि गाइज़ जितना इसको graphics card को बेकार समझा जाता है कि भाई ये काफ़ी छोटा graphics card है एंड काफ़ी लो एंड गेमिंग आपकी कराएगा, तो वैसा नहीं है। ये आपको टेन एट्टी पी लेवल पे काफ़ी बढ़िया गेमिंग करा देता है मीडियम सेटिंग में, और कुछ कुछ गेम में तो हायर सेटिंग्स में भी काफ़ी बढ़िया गेमिंग आपको करा देता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए फोर्ज़ा होराइजन 4 को ये 100 से लेकर 90 एफ पी एस में चला जाता है मीडियम सेटिंग्स में। तो गाइस जितना आप लोग इसको बेकार समझते हैं ना कि बिल्कुल ही बेकार graphics card है, काफ़ी लो एंड है, वैसा भी नहीं है। टेन एट्टी पी पे आपको काफ़ी बढ़िया गेमिंग करा देगा। हाँ, कुछ कुछ गेम में स्ट्रगल करता है, जैसे कि रेड डेड रिडेम्पशन 2 में ये थोड़ा स्ट्रगल करता है, कभी-कभी एफ पी एस लैग होते हैं, कभी फ्रेम ड्रॉप्स भी होती है, पर गाइस फिर भी गाइस दूसरे गेम्स में काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करता है। अगर आप जी टी ए 5 के फैन हो तो जी टी ए 5 भी आपको कंसिस्टेंटली आराम से 60 एफ पी एस के ऊपर खिला देगा, वो भी हाई सेटिंग्स में। तो अगर आप ऐसे गेम्स खेलना चाहते हो तो गाइस ये graphics card आपके लिए सबसे बेस्ट डील हो सकती है। एंड आने वाले टाइम पे जो गेम्स है ना उनको भी ये 30 से लेकर 40 एफ पी एस पे मीडियम सेटिंग्स पे आराम से चला देगा। अब बात आती है हमारे दूसरे सवाल की कि भाई क्या इस प्राइस में, जिस प्राइस में GTX 1650 आ रहा है, उस प्राइस में इससे बेटर Alternative मौजूद है क्या मार्केट में? तो देखो यार, सबसे पहले ये सवाल जानने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि भाई GTX 1650 की अभी मार्केट में प्राइस क्या चल रही है। तो देखो यार, अभी आपको पता ही होगा कि भाई USD और INR का इन्फ्लेशन चल रहा है, INR की जो रेट है वो गिरती जा रही है, अभी 81 करीब हो चुकी है, जिस वजह से गाइस जो कुछ कुछ graphics card है वो काफ़ी ज़्यादा महंगे हो चुके हैं। जैसे कि आपने देखा ही होगा कि कुछ कुछ graphics card पहले MSRP पे आ चुके थे, बट अभी के डेट में MSRP से थोड़े ऊपर चले चुके हैं। तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि GTX 1650 सही प्राइस पे आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसकी जो सही प्राइस है ना गाइस वो है 13,000 के अंदर, पर हम फिर भी मानते हैं 15,000 के अंदर भी अभी आपको देखने को मिल रहा है, तो आपके लिए एक बेटर डील ये हो सकती है और आप इसको ग्रैब कर सकते हो। पर अभी के टाइम पे अगर मैं देख रहा हूँ जैसे कि वेबसाइट्स पे, कुछ कुछ वेबसाइट पे तो ये आउट ऑफ स्टॉक है और कहीं कहीं ये मिल रहा है, तो वहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो 15,000 से ऊपर है, जिस वजह से गाइस अभी एट दिस टाइम इंडिया में इसको लेना एक सही डील नहीं होगी। पर मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि ये graphics card बेकार है, क्योंकि अगर आप जो प्राइस पे कर रहे हो ना उस प्राइस पे करने पे अगर आपको graphics card सही नहीं मिल रहा है या फिर आपको कम बजट वाला graphics card मिल रहा है तो गाइस वो डील बेकार हो जाती है, जिस वजह से गाइस आप दूसरे Alternative दे सकते हो। जैसे कि आप GTX 1660 पे जा सकते हो, आप GTX 1660 super पे जा सकते हो, और पैसा अगर आप मिलाते हो तो गाइस आप RTX 3050 भी ला सकते हो, जो कि आपको टेन एट्टी पी पे काफ़ी अच्छी गेमिंग करा देगा रे ट्रेसिंग के साथ। तो गाइस पहले आपको प्राइस देखना पड़ेगी, और प्राइस गाइस मैं आपको बोलूँगा कि ऑफलाइन प्राइस काफ़ी कम मिल जाएगी आपको। तो अगर आपके घर के पास ऐसी कोई शॉप है जो कि graphics card वाली है तो वहाँ जाके एक बार चेकआउट करना कि वो आपको GTX 1650 क्या प्राइस में दे रहा है। अगर सही प्राइस मिल जाती है 15,000 के अंदर या फिर 13,000 के अंदर तो गाइस वो आपके लिए सबसे बेस्ट डील हो सकती है। तो वहाँ से आप GTX 1650 ले सकते हो और 2022 में वो डील आपके लिए सबसे बेस्ट होगी। अब आती है कि भाई इसकी क्या प्राइस है, तो मैंने आपको बता ही दिया कि प्राइस भाई इसकी क्या चल रही है। कुछ कुछ साइट्स पे ये बीस बीस हज़ार का भी बिक रहा है, कुछ कुछ साइट में ये 15,000 के ऊपर है, पर जो इसकी रियल प्राइस मैं आपको बताता हूँ वो है 15,000 के अंदर। 15,000 के अंदर आपको ये graphics card देखने को मिल रहा है, तो गाइस आप ये graphics card बाय कर सकते हो। एंड आने वाले टाइम पे गाइस graphics card की प्राइस थोड़ी ऊपर ज़रूर हो सकती है, क्योंकि अभी ग्लोबल लेवल पर रिसेशन चल रहा है, जिस वजह से गाइस कंपनी अपना लॉस नहीं करेगी एंड गाइस वो graphics card की प्राइस बढ़ाएगी। एंड जो GTX 16 series है ना गाइस, ये अभी कम थोड़ी मैन्युफैक्चरिंग में है, जिस वजह से गाइस जो भी ये वाले graphics card है ना 1650, 1660, 1630, इनकी प्राइसेस गाइस आने वाले टाइम पे बढ़ सकती है, क्योंकि इतनी मैन्युफैक्चरिंग की हो नहीं रही है, जिस वजह से गाइस आने वाले टाइम पे ये graphics card महंगे हो सकते हैं। तो अगर ये 15,000 में अगर आपको ये वाला graphics card देखने को मिल रहा है, फिर 15,000 के अंदर देखने को मिल रहा है, तो GTX 1650 आपके लिए एक बेटर डील हो सकती है। तो होपफुली गाइस इस वीडियो के एंड तक आपको इस सवाल का जवाब मिल चुका होगा कि GTX 1650 हमें लेना है या नहीं लेना है। अगर आपको ये बेटर डील में मिल रहा है, बेटर प्राइस में मिल रहा है, तो गाइस आग बंद करके ले लो, क्योंकि ये आपकी टेन एट्टी पी पे काफ़ी बढ़िया गेमिंग करा देगा। अगर महंगा मिल रहा है तो आप दूसरे graphics card ले सकते हो। होपफुली आपको ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना। इस टॉपिक के रिलेटेड कुछ भी दिक्कत हो रही है, कुछ भी डाउट है तो गाइस कमेंट में पूछ लेना, आपको जवाब देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जब तक जय हिंद, जय भारत।